Hello friends, welcome back to my channel. तो देखिए, तीज के दिन का ये वीडियो है और तीज के दिन मैं तैयार हो गई थी और उसके बावजूद पसीना कितना निकल रहा था, मतलब पंखा चल रहा है उसके बावजूद। आज मैं आप लोगों के लिए नोज़ रिंग की वीडियो लेकर आई हूँ। सब कुछ मैं पहन चुकी हूँ, मेकअप भी कर ली हूँ, बस लास्ट नोज़ रिंग ही पहनना है। और मेरी मेहंदी आप देख सकते हैं, इस हाथ में तो बहुत अच्छी नहीं लगी है, लेकिन मैं अभी मेहंदी क्लास करा रही हूँ तो मेरे पास सीख रही है एक लड़की, उसने लगाया और इस हाथों में मैं खुद लगाई हूँ। टाइम बहुत कम था और उसी टाइम में मैंने बहुत कुछ तैयारियाँ की हैं तीज की। तो चलिए नोज़ रिंग पहनती हूँ मैं। बिना नोज़ रिंग के मेरी नाक जो है ना, उसकी छेद काफ़ी बड़ी दिखती है, क्योंकि मैं कंटिन्यू नाक में पहने रहती हूँ इसलिए भी। और मेरा नाक का छेद भी बड़ा हो गया क्योंकि मैं आए दिन कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आती हूँ, नोज़ रिंग की, नोज़ पिन की। कितने सारे नोज़ रिंग nosepin पहन चुकी हूँ अब तक, siptum रिंग पहन चुकी हूँ, राजपूताना नथ पहन चुकी हूँ। तो आज मैं सारा ज्वेलरी जब पहनी तो देखी कि ये अलग-अलग ही था और फिर मैं सोची चलो इसको पहन लिया जाए। वैसे तो मैं काफ़ी दिनों से सोची थी ना कि मैं कुछ अच्छा सा ज्वेलरी ऑर्डर करूँगी तो पूरा अच्छा सा ज्वेलरी सेट पहनूँगी, लेकिन फिर मुझे थोड़ी सी पैसों की दिक्कत हो गई, जिसकी वजह से मैं नया ज्वेलरी तो ऑर्डर नहीं की। तो सोची चलो गोल्ड तो हमेशा ही हर ओकेज़न पे चल जाता है, कोई भी फेस्टिवल है तो आप अपनी शादी वाला जो गहना चढ़ता है ससुराल की तरफ से, मतलब ससुराल वाले चढ़ाते हैं शादी में, तो वही पहनना ज़्यादा शुभ भी माना जाता है। तो फिर मैं यही पहन लूँ। तो आज मैं यही देखिए नथिया पहन रही हूँ और ये सभी पहन रही हूँ। वैसे तो नथिया मैंने अभी जस्ट एक साल पहले ही ली है अपनी सिस्टर की वेडिंग के टाइम। और इसका थोड़ा सा ये मोती ना ऊपर चढ़ जा रहा था, जिसकी वजह से मुझे अच्छा नहीं लग रहा था कि ये बार बार ऊपर क्यों चढ़ जा रहा है, तो इसको मैं ठीक कर रही थी। आपको बता दूं कि जो मैंने नोज़ रिंग ऑर्डर की थी तीन चैन वाली, जिसमें राधा कृष्ण बना हुआ था, आप लोगों के साथ वीडियो भी शेयर की थी और उसमें बताई थी कि ये वाला ऑर्डर की, लेकिन इसका दो चैन मिसिंग था, नहीं आया था, एक ही चैन लगा हुआ था। तो मुझे बहुत गुस्सा भी आया कि मैंने उसको तीज के लिए मंगवाया लेकिन वो टूटा हुआ सा आ गया। तो फिर मैं उसको रिटर्न का आ, मतलब ऑप्शन करी मैं रिटर्न के लिए, तो वो नथिया रिटर्न के लिए गया, लेकिन आया कब, जिस दिन तीज था उस दिन आया। उस वक्त मैं मतलब आज ही के दिन आया जब मैं ये वीडियो कर रही थी, तो उस वक्त मैं बैठकर प्रसाद बना रही थी और उसके बाद प्रसाद बनाने के बाद मुझे मेहंदी भी हाथों में लगाना था, एक हाथ में मेरा अधूरा था, नहीं लग पाया था, मुझे टाइम नहीं मिला और रात होती है सोने के लिए, तो फिर मैं सो गई। मैं जान रही थी कि मेहंदी लगाकर सोती तो मुझे अच्छी नींद नहीं आती। और देखिए कितना भी आप थके हुए हो ना तो नींद लेना बहुत ज़रूरी है। तो आ, मेरी नथिया आई थी, मतलब ऑनलाइन जो मैंने रिटर्न के लिए किया था, तो आई लेट से। फिर अब मुझे लगता है भाई उसका वीडियो भी बनाना है, मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं था, इसलिए मैं इतना ज़्यादा समय नहीं गंवाई और उसको रख दी। तो जो तीन चैन वाली जो राधा कृष्ण की नथिया की वीडियो है ना, वो आएगी टाइम लगेगा तो वो आएगी अलग से तो इसलिए आज मैं नहीं पहन पाई। वैसे मैं आप लोगों को बोली थी कि तीज में मैं वही नथिया पहनूँगी। तो मैंने यहाँ साड़ी के अकॉर्डिंग मैचिंग चूड़ियाँ पहन ली है। चूड़ियाँ आप जो इस हाथों में देख रहे हैं ना, दोनों हाथों में आधा मतलब कि बारह पीस में दूसरा डिज़ाइन पहनी हूँ और बारह पीस ऊपर से दूसरा है मतलब दो डब्बा में मंगवाई थी। तो मेरे हस्बैंड अलग अलग चूड़ी मतलब ले आए, जैसे कि आसमानी में बोली थी लाने के लिए, फिरोजी कलर तो वो दो डब्बा तो लाए ही, लेकिन एक अलग डिज़ाइन था, एक अलग डिज़ाइन था। देखिए हाथों में अगर चूड़ी पहन रहे हैं, खासकर कुछ सुहागन वाला कोई त्यौहार हो, तीज है हम लोग का, तो तीज में तो महिलाएँ सजती धजती है पूरी दुल्हन की तरह, और ऐसे ही सज के सोलह श्रृंगार करके ही पूजा पाठ करना चाहिए। तो यहाँ पे अभी देखिए मैं नेल पॉलिश भी नहीं लगाई हूँ, सब कुछ मैं कर ली थी लेकिन नेल पॉलिश मेरा अधूरा रह गया था। तो देखिए मेहंदी बहुत ज़रूरी है कि मेहंदी शगुन का होता है, उसको लगाना भी बहुत ज़रूरी है, तो वो मैंने कर लिया, बहुत ज़्यादा तो नहीं। पैरों में आलता भी बहुत जल्दी जल्दी में यही लग पाया, और कुछ अलग भी लगना चाहिए, क्योंकि देखिए आप लोगों के लिए आलता की वीडियो लाती हूँ तो कुछ अलग ही लगना चाहिए। इसकी वीडियो भी आएगी अच्छे से मतलब <laughs> आएगी, और मेरी तीज की भी वीडियो आएगी, आ गई होगी तो देख लीजिए, नहीं आई है तो आने वाली होगी। तो अभी सबसे पहले तो मैं ये नोज़ रिंग वाली वीडियो कर रही हूँ ताकि आप लोग तक पहुँच जाए। और अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और यहाँ पे हाथों में छल्ला, बालों में <laughs> मैंने यहाँ गुलाब लगा लिया है, और ये कैसी लग रही हूँ मैं नथिया के साथ। यहाँ पे मैं तैयार हो गई थी ना, तो तीज के लिए आई थी यहाँ पे फ़ोटो शूट के लिए, यानी कि यहाँ पे मैं आई थी और और भी बाकी मेरे फ्रेंड्स लोग थे, सभी अपना अपना फ़ोटो क्लिक करा करके कुछ मंदिर चले गए, और मुझे मंदिर नहीं जाना था क्योंकि मंदिर जाने का मतलब दोनों बच्चों को लेकर जाना है। तो फिर मैं यहीं पे अपना <laughs> देखिए थोड़ा सा आपको दिखा दे रही हूँ कि मेरे हाथों में मेहंदी, चूड़ियाँ, मेरी साड़ी, मेरी ज्वेलरी कैसी लग रही है। मुझे तो बहुत अच्छी लग रही थी, सिंपल में ही तैयार हुई थी, देख सकते हैं, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा समय नहीं था, क्योंकि सुबह से ही समझ सकते हैं कि घर का काम, फिर एक मेहंदी लगवाने के लिए आ गई थी, फिर उनको लगाई, फिर प्रसाद बनाना, उसके बाद फिर एक हाथ में मेहंदी बची थी उसमें भी लगाना, और उसके बाद फिर से तैयार होना, और फिर नीचे आई थी मैं, और उसके बाद फिर घर जाकर पूजा भी करना था, तो बिल्कुल समय नहीं था। इतने कम समय में मैंने इतनी सारी तैयारियाँ कर ली। व्लॉग आएगा तीज का, देखिएगा ज़रूर।